SAHU. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आप अपने ऑब्जेक्ट, कोई भी शेप, इमेज, पिक्चर को पेस्ट कर सकते हैं, copy कर सकते हैं और cut कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम जाएंगे स्टार्ट बटन पे और क्लिक करेंगे जो टास्क बार में प्रेजेंट होता है। फिर यहाँ पे आपको ऑल प्रोग्राम्स में जाना है। उसके बाद हम जाएंगे विंडोज़ एसेसरीज़ में। विंडोज़ एसेसरीज़ में जाएंगे और पेंट पे क्लिक करेंगे। अब हमारे पास MS Paint program की स्क्रीन जो है वो ओपन हो चुकी है, जहाँ पे हम देख रहे हैं कई सारे टैब्स हैं, जैसे file tab, home tab, view tab, और यहाँ पे कुछ ग्रुप्स हैं, clipboard, image, tools, shapes, colours. ये सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस की थी। आज हम डिस्कस करेंगे कैसे आप पेस्ट कर सकते हो, cut कर सकते हो और copy कर सकते हो। तो सबसे पहले तो हमें कोई भी शेप ड्रॉ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ रेक्टेंगल। ये मैंने रेक्टेंगल ड्रॉ किया। अब मैं इसमें कलर फिल कर दूँगी। मैंने सिलेक्ट किया है रेड कलर और यहाँ पे हम कलर फिल कर देंगे with the help of fill with colour tool. अब हम जाएंगे सिलेक्शन पे। तो इससे पहले की वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि रेक्टेंगुलर सिलेक्शन और फ्री फॉर्म सिलेक्शन। तो यहाँ पे मैं अभी रेक्टेंगुलर सिलेक्शन कर रही हूँ। ये मैंने इतना पोर्शन सिलेक्ट किया। अब हम जाएंगे cut ऑप्शन पे। cut, तो यहाँ देखिए जैसे ही हमने cut ऑप्शन पे क्लिक किया इतना पोर्शन cut हो चुका है। अब हम दोबारा सिलेक्ट करेंगे। अब मान लीजिए मैंने इतना पोर्शन cut किया, फिर मैंने cut ऑप्शन पे क्लिक किया तो ये देखिए इतना पोर्शन cut हो चुका है। अब अगर हम इसे जो भी पोर्शन cut हुआ उसे पेस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम पेस्ट पे जाएंगे और क्लिक करेंगे। ये देखिए ये पेस्ट हो चुका है।
उसके बाद हम फिर से जाएँगे पेस्ट पे और हम अगर फिर से पेस्ट करना चाहें तो हम कर सकते हैं। ये देखिए, अब अगर आप इसी की copy चाहते हो तो आप कई सारे मल्टीपल कॉपीज़ कर सकते हो। अब मुझे यहाँ पे पेस्ट करना है। ये देखिए, हमारे पास सेम तीन ऑब्जेक्ट हो चुके हैं जो एक जैसे हैं। हम copy, कई सारे कॉपीज़ कर सकते हैं और जहाँ आपको पेस्ट करना हो आप पेस्ट कर सकते हो। ये देखिए, तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। इस वीडियो में हमने बात की थी कैसे हम cut कर सकते हैं, copy कर सकते हैं और पेस्ट कर सकते हैं। इसके कुछ शॉर्ट कट कीज़ होते हैं, जैसे cut के लिए होता है कंट्रोल प्लस एक्स, वहीं copy के लिए होता है कंट्रोल प्लस सी और पेस्ट के लिए होता है कंट्रोल प्लस वी. अगर आप बच्चों को इनके फंक्शंस बता रहे हैं लैब में तो आप शॉर्टकट कीज़ उनकी कॉपीज़ में भी नोट डाउन ज़रूर करवाइएगा, इससे उनको चीज़ें अच्छे से याद भी हो पाएंगी। Now thanks for watching my channel, thank you. अब हम MS Paint program close करेंगे, तो क्लोज़ करने के लिए हमें क्लोज़ बटन पे क्लिक करना और जाना है डोंट सेव पे। उसके बाद हम जाएंगे यहाँ स्टार्ट बटन पे, पावर पे, उसके बाद हम शट डाउन कर देंगे। Now thanks for watching my channel.